जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने पसंदीदा चैनल Studyandupdates में।
इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं CISF Arihant का सेट। तो CISF Arihant के लिए दो सेट दिए गए हैं, तो उन सेट्स पे चलते हैं। जैसा कि आपका यह रहा CISF का Arihant का सेट और बाकी नीचे दो सेट्स और दिए गए हैं, एक गाइडर का है और एक CISF कांस्टेबल का सेट है। तो हमें क्या करना है, CISF Head Constable का Arihant का सेट। तो उस पेज पे आ गए, उस पेज पे आने के बाद हम उसे हम डाउनलोड करेंगे। तो आपका यह रहा पहला सेट। इस प्रकार से इसको यहाँ से डाउनलोड करते हैं और प्रैक्टिस करते हैं। तो देखिए इस प्रकार से यह PDF ओपन होगा। यदि आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो click here to download करें। फिर आपको यह गूगल ड्राइव में ओपन हो जाएगा और जैसे ही ओपन होता है फिर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं इसलिए इस पर क्लिक कीजिए, उसको सेव कर दिए। सेव करने के बाद यह डाउनलोड हो जाएगा और इसे हम प्रैक्टिस करते हैं।
दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं CISF Arihant का सेट। बाकी आपको फर्स्ट सेट के जो तीन पार्ट्स थे जीके, हिंदी एवं जीएस, ये आपको प्रोवाइड करा दी गई है। अब मैथ्स की बारी है तो आइए इसे भी देख लेते हैं। तो आपका पहला प्रश्न 51 दिया गया था, 893 प्लस 786 का whole square minus 893 minus 786 का whole square by 893 into 786। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो इसको सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, तो इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग 893 को ए मान लेते हैं और 786 को बी मान लेते हैं। अब जब ए और बी मान लेंगे तो ये किस फॉर्म में आ जाएगा आपका, तो यह आपका आ जाएगा ए प्लस बी का whole square minus A minus B का whole square by A into B. अब इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो सॉल्व करने के बाद आपको क्या आएगा, तो सॉल्व करने के बाद आपको आएगा A square plus B square plus two A B minus A square minus B square plus two A B by A into B. अब इसको सॉल्व कीजिए, देखिए ये कट जाएगा आपका A square B square A square B square cut गया, two A B two A B जुड़ गया, फोर ए बी हो गया, बाय में ए बी था ए बी आ गया। तो इस प्रकार से आप क्या करते हैं, हम ए और बी की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो ए और बी की वैल्यू पुट किए, eight nine three into seven eight six by में आ गया आपका eight nine three into seven eight six. अब ये दोनों इक्वल हैं तो आपस में इसको काट देते हैं, तो आंसर क्या बचता है हमारा, फोर बचता है। ओके, तो 51 का क्या हो जाएगा, तो 51 का बी उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 52 आपका दिया गया, उसमें एक व्यंजक दी गई है जिसमें कि six n plus three minus thirty two into six n plus one by six n plus two minus two into six n plus one का मान क्या होगा यह हमें बताना है। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल सी लॉजिक है, ये इसको दिखाता हूँ मैं आपको। तो आपको याद होगा A to power n plus m equals to क्या होता है, A to power n into m होता है, ये आप पढ़े होंगे। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया कि इस फॉर्मूले में पुट कर दिया। तो जैसे कि यहाँ पर सिक्स एन प्लस थ्री था तो इसको हमने क्या कर दिया कि डॉट्स में डिवाइड कर दिया, six n into six to the power three. फिर उसी प्रकार यहाँ पर थर्टी टू दिया गया था तो उसको पावर में ला दिए तो टू the power five हो गया। फिर क्या किए, six n into six one ये पावर में आ गया। तो सबको क्या कर दिया कि पावर में कन्वर्ट कर दिए। अब कन्वर्ट करने के बाद आपका जो है कॉमन कर लेते हैं। तो किसको कॉमन करेंगे, सिक्स एन और सिक्स टू पावर वन को कॉमन करते हैं। तो इसको कॉमन कर लिए, अब क्या आ गया आपका, तो यहाँ से आपका सिक्स टू पावर टू आ गया। ओके, और यहाँ से आपका टू the power five आ गया। ओके, क्योंकि हमने कॉमन कर रखा है किसको, six n into six power one को। सिमिलरली नीचे भी वही करते हैं, six n into six power one को कॉमन कर लेते हैं और बाकी को लिख देते हैं। अब ये आपस में कट गए क्योंकि ये कॉमन है, और जो वैल्यू बच के आई sixty power two minus two power five by sixty power one into one minus two, तो ये हमारा बच के आता है। और sixty power two equals to thirty six और two power five equals to thirty two हो गया। ओके, और बाय में क्या हो गया, six minus two equals to क्या होगा, four by four, that's equals to क्या आ जाएगा हमारा, वन आ जाएगा। तो वन हमारा डी में दिया गया है, इसलिए फिफ्टी टू का जो उत्तर होगा वो हमारा डी हो जाएगा। फिफ्टी थर्ड प्रश्न दिया गया कि किसी परीक्षा में अस्सी परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, पचासी परसेंट विद्यार्थी गणित में और पचहत्तर परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी एवं गणित दोनों में उत्तीर्ण हुए हैं। यदि विद्यार्थी की जो संख्या है वह चालीस है, जो कि दोनों विषय में अनुत्तीर्ण है, मतलब फेल है, तो कुल विद्यार्थी की संख्या कितनी होगी यह हमें बताना है। तो यहाँ पर सर्वप्रथम दिया गया कि इंग्लिश में अस्सी परसेंट पास हुए, मैथ में पचासी परसेंट पास हुए और दोनों में जो पास है वह पचहत्तर परसेंट हैं। तो टोटल पास कैसे निकालते हैं, तो इंग्लिश का अलग ऐड कर दिए और मैथ्स का अलग ऐड करके उसमें टोटल पास को सब्ट्रैक्ट कर दिए, तो क्या आ गया हमारा नाइन्टी परसेंट। मतलब जो विद्यार्थी पास हैं वो हमारा नाइन्टी परसेंट है। तो यदि हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट विद्यार्थी पास हैं तो कितने परसेंट विद्यार्थी बचे जो फेल हैं, तो hundred minus ninety equals to ten percent. Okay, अब क्वेश्चन में क्या दिया गया कि क्वेश्चन में दिया गया कि फोर्टी स्टूडेंट जो हैं वह फेल हैं, अनुत्तीर्ण हैं। तो हमारा क्या बचा कि टेन परसेंट विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हैं। तो अब इसको पुट कर दीजिए कि ten percent equals to forty student, तो इसका हंड्रेड परसेंट इक्वल्स टू हो जाएगा फोर्टी इंटू हंड्रेड बाई में टेन। ओके, यहाँ जीरो से जीरो कट गया, इक्वल्स टू क्या हो गया कि ये आपस में मल्टीप्लाई हो गए तो हमारा फोर हंड्रेड आ गया। तो कुल कितने विद्यार्थी हैं, तो कुल फोर हंड्रेड विद्यार्थी हैं। तो उत्तर क्या होगा हमारा, तो उत्तर हमारा डी हो गया। ओके, अब आपको अगला प्रश्न दिया गया फिफ्टी फोर कि x to power two minus four by x plus one और two x plus two by x minus two का गुणनफल क्या होगा, ये हमें बताना है। तो आइए इसका गुणनफल बता देते हैं आपको। तो हमें जो फॉर्म दिया गया था वह दिया गया था एक्स स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर। तो यहाँ पर जो हो गया हुआ A square minus B square का फॉर्म में आ गया। तो A square minus B square का फॉर्म क्या होता है, A plus B into A minus B. तो इसमें पुट कर दिए, बाय में क्या हो गया हमारा एक्स प्लस वन आ गया। अब इधर दिया गया है कि टू एक्स प्लस टू, क्या दिया गया था टू एक्स प्लस टू, तो यहाँ पर क्या कर दिए कि टू को कॉमन कर दिए, तो हमारा क्या आ गया एक्स प्लस वन, बट्टे में क्या आ गया, तो बट्टे में जो दिया गया था एक्स माइनस टू वो आ गया। ओके, अब यहाँ पर x minus two x minus two cut गए, यहाँ पर x plus one x plus one cut गया, यहाँ पर टू बचा और यहाँ पर एक्स प्लस टू बचा। तो क्या हो गया हमारा, ये आपस में मल्टीप्लाई हो गया, तो ये हो गया two into x plus two equals to two x plus four. तो उत्तर हमारा क्या आ जाएगा, तो उत्तर हमारा बी आ जाएगा। ओके, 55 दिया गया कि सात सौ उनतीस लीटर के एक मिश्रण में दूध और पानी का जो अनुपात है वह सेवन इस टू टू है। इसमें कितना पानी मिला दिया जाए कि नए मिश्रण में दूध और पानी का जो अनुपात है वह सेवन इस टू थ्री हो जाएगा। ओके, तो आइए क्या करते हैं कि कुल मिश्रण को पहले जान लेते हैं। तो कुल मिश्रण हमारा क्या दिया गया है सेवन ट्वेंटी नाइन लीटर और दूध और पानी का रेशियो क्या है तो सेवन इस टू टू है। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं कि दूध निकाल सकते हैं। तो दूध हमारा क्या होगा, तो दूध का अनुपात बटे कुल अनुपात, तो कुल अनुपात क्या हो जाएगा seven plus two equals to nine. अब जब इसको पुट कर दिए तो हमारा क्या आ गया, दूध का अनुपात क्या है सेवन और सेवन प्लस टू कुल अनुपात हो गया इंटू सेवन ट्वेंटी नाइन जो कि मिश्रण है। तो यहाँ पर क्या हो गया हमारा seven by nine into seven twenty nine. अब इसको कट कर देंगे, कुल हमारा फाइव सिक्सटी सेवन लीटर आ गया। क्या आ गया ये हमारा, ये हमारा दूध आ गया। अब क्या है कि हमें दूध का पता चल गया कि हमारा जो दूध है वह फाइव सिक्सटी सेवन लीटर है, तो इससे हम पानी का पता लगा सकते हैं ना। तो इसलिए पानी इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, मिश्रण माइनस दूध। तो मिश्रण हमारा सेवन ट्वेंटी नाइन है और फाइव सिक्सटी सेवन है, तो अब इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया तो वन सिक्सटी टू लीटर क्या हो गया, ये हमारा पानी हो गया जो कि पहले रेशियो से दिया गया है जो कि सेवन इज टू टू है। अब आपका क्या होता है कि एक नया रेशियो फॉर्म होता है, तो नए रेशियो में आपको दिया गया था सेवन इज टू थ्री, तो पानी कितना मिलाया गया ये हमें जानना होता है। तो अब कितना पानी मिलाया गया ये जानने के लिए हम क्या करेंगे कि जो रेशियो हमारा दिया गया सेवन इज टू थ्री वो किसके बराबर होगा, तो दूध का अनुपात बटे पानी का नया अनुपात। तो यहाँ पर क्या कि पानी प्लस एक्स हो रहा है, तो आपका ये हो गया सेवन बटे थ्री जो कि नया अनुपात है equals to six fifty seven जो कि पानी का अनुपात है, और ये कट गया तो आपका ये एटी वन टाइम में कट गया। तो यहाँ पर क्या आ गया आपका one sixty two x equals to eighty one into three. Okay, cross multiplication है। फिर आपका एक्स इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, तो x equals to two forty three minus one sixty two equals to eighty one litre. तो एटी वन लीटर आपको सी में दिया गया है, इसलिए उत्तर आपका सी हो जाएगा। फिफ्टी सिक्स दिया गया कि टीन का एक टुकड़ा आयत की आकृति में है जिसकी लंबाई बारह सेंटीमीटर है, चौड़ाई आठ सेंटीमीटर है। इसका उपयोग करके एक बंद घन का निर्माण किया जाता है। तो उस घन की भुजा की लंबाई क्या होगी ये आपको बताना है। ऑप्शन चार दिए गए हैं और यह प्रश्न मैं आपसे अर्ज करता हूँ, देखते हैं कितने बच्चे इसका सही सही रिप्लाई दे पाते हैं। तो मुझे इंतजार रहेगा इसके जवाब का, तो जवाब देना बिल्कुल ना भूलें। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको फिफ्टी सेवन दिया गया कि दो शहर ए और बी है, एक दूसरे से तीन सौ साठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। एक कार ए से बी तक जाने में चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाती है और साठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से ए तक लौट आती है। तो कार की औसत चाल क्या है ये हमें पता करना है। ओके, जब आपको दो स्पीड दी गई हो तो आपको जब औसत पता करना हो तो इसका एक ट्रिक होता है, तो वह ट्रिक है two into S one into S two by S one plus S two. तो अब इसमें पुट कर दीजिए टू इंटू फोर्टी जो कि आपका एस वन है और सिक्सटी जो कि आपका एस टू है, इसे पुट कर दीजिए तो इक्वल्स टू क्या हो जाएगा ये आपका, ये मल्टीप्लाई करके फोर्टी एट और बाय में क्या होगा, तो बाय में ये ऐड होके हंड्रेड हो जाएगा। तो अब आपका दो जीरो कट गया, इक्वल्स टू क्या आ गया तो forty one by one that's equals to forty one kilometre per hour, ये आपका एवरेज निकल के आ जाएगा। तो ये आपको बी में दिया गया तो इसलिए उत्तर क्या होगा, बी हो जाएगा।
58 दिया गया कि पांच व्यक्ति एक लक्ष्य पर क्रमशः 6, 7, 8, 9 और 12 सेकेंड के अंतराल पर गोलियां दागते हैं। किसके अंतराल पर? सेकेंड्स के अंतराल पर। तो इन चीज़ को ध्यान देना पड़ता है इन प्रश्नों में। अब नेक्स्ट दिया गया कि एक घंटे में वे लक्ष्य पर एक साथ कितनी बार गोलियां दागेंगे यह हमें पता करना है। तो इसके लिए सर्वप्रथम क्या करते हैं, तो इसके लिए सर्वप्रथम एलसीएम निकालते हैं जो आंकड़ा दी गई होती है। तो आइए आंकड़े का क्या किए, एलसीएम निकाल लिए। तो 6, 7, 8, 9, 12 का एलसीएम निकाला। एलसीएम निकालने के बाद क्या आता है आपको 504 सेकेंड। तो आपका जो एलसीएम आ गया वो आ गया 504 सेकेंड। अब क्या है आपको कि आपको निकालना है ये आवर में निकालना है कि कितने घंटे बाद अगेन वो सभी गोलियां दागेंगे, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं कि वन आवर इक्वल्स टू कितना सेकेंड होता है, तो one hour equals to sixty minute into sixty seconds that's equals to three thousand six hundred second, मतलब छत्तीस सौ सेकेंड हो जाते हैं। अब क्या कीजिए कि छत्तीस सौ को आप 504 से डिवाइड कर दीजिए तो आपका यह सेवन बार में कट होता है। तो सेवन बार में कट होने के बाद सेवेंटी टू रिमाइंडर बचता है। तो रिमाइंडर पे हमें यही आना है और कितनी बार में यह कट हुआ अप्रॉक्सीमेटली, क्योंकि हमें क्या करना पड़ता है कि नज़दीकी वैल्यू निकालनी पड़ती है। तो सेवन टाइम में यह कट हो जाता है। इसका मतलब कुल सात बार जो है गोलियां इस समय तक दागी जाएगी। तो उत्तर क्या हो गया आपका, तो उत्तर आपका बी हो गया। 59 दिया गया कि किसी कक्षा में 35 विद्यार्थियों की औसत आयु 18 है। यदि शिक्षक की आयु जोड़ा जाए तो कक्षा में औसत आयु जो होती है वह 19 हो जाती है। तब शिक्षक की आयु क्या होगी यह हमें बताना है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि विद्यार्थी का जो कुल उम्र होगा वह उसका औसत इंटू कुल विद्यार्थी हो जाएगा। तो औसत 18 है और कुल विद्यार्थी 35 है। अब क्या हुआ कि एक शिक्षक ऐड हुआ तो संख्या क्या हो गई, 35 प्लस वन थर्टी सिक्स हो गई और नया औसत क्या आ गया आपका 19 आ गया। आइए अब इसको पुट कर दीजिए तो शिक्षक की आयु क्या होगी, तो नया जो औसत बना उसमें से पुराने औसत को सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसको पुट कर दीजिए, सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। अब यहाँ पर 18 कॉमन ले लिए क्योंकि 18 into two equal to thirty six, तो यहाँ पर 19 इंटू टू आ गया आपका। फिर यहाँ पर 18 कॉमन आ गया, वन इंटू थर्टी फाइव आ गया। ओके, फिर इसको सॉल्व कीजिए तो 18 इंटू थ्री आ गया, that's equal to fifty four वर्ष, मतलब चौवन वर्ष हो जाएगा शिक्षक का उम्र। ओके, तो चौवन वर्ष कहाँ दिया गया, तो चौवन वर्ष आपको ए में दिया गया है, इसलिए 59 का ए उत्तर हो जाएगा। 60 दिया गया कि एक साइकिल की पहिए का व्यास जो है वह 28 मीटर है, 66 किलोमीटर चलने के लिए कितनी बार चक्कर लगाएगी यह आपको पता लगाना है। तो यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, तो यहाँ पर आपको व्यास दिया गया है। तो व्यास इक्वल्स टू 28 मीटर, इसलिए रेडियस क्या हो जाएगा, तो रेडियस बराबर क्या होता है, व्यास का आधा, तो अट्ठाईस बाय दो इक्वल्स टू फोर्टीन मीटर। अब कुल दूरी कितनी है, तो 66 किलोमीटर। अब इसको क्या करते हैं, मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं क्योंकि आपकी जो त्रिज्या दी गई है वह मीटर में दी गई है। तो यह हमारा 66,000 मीटर हो जाता है।
अब ये क्या करते हैं कि अब जो हमारा ये चक्का घूमेगा, इसका मतलब ये क्या है आपका, ये क्या है, ये वृत्त की परिधि है, तभी तो चक्का जो घूम रहा है वह परिधि पे घूमेगा। तो two pi R formula use करके इसका परिधि निकाल लेते हैं। तो परिधि इक्वल्स टू क्या आ गया, तो 88 मीटर इसका परिधि आ गया। तो अब चक्कर की संख्या कैसे निकालेंगे, तो चक्कर की संख्या क्या होती है कि कुल दूरी बटे परिधि। तो कुल दूरी हमारा क्या है 66,000 मीटर और परिधि क्या है आपका 88 मीटर। तो मीटर से मीटर कट गया यहाँ पर आपका, और यहाँ पर ये आपको 750 टाइम्स में कट गया। तो क्या आ गया आपका, तो 750 चक्कर यह लगाएगा। तो उत्तर आपका क्या हो गया, तो उत्तर आपका डी हो गया। ओके, अब आपको 61 दिया गया कि 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त का जो केंद्र है उससे 10 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित एक बिंदु से स्पर्श रेखा पर एक वृत्त खींची जाती है। तो स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी होगी यह आपको बताना है। तो स्पर्श बिंदु कौन होता है, तो टेंजेंट जो होता है वह स्पर्श बिंदु होता है। तो ये आपका यहाँ से यहाँ तक ये आपका स्पर्श बिंदु जो कि 10 हो गया, और स्पर्श बिंदु से लेकर केंद्र तक की जो दूरी है वह 6 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर आपका क्या होगा कि पाइथागोरस थ्योरम प्रयोग में लाया गया। तो ये डिस्टेंस निकालने के लिए क्या करते हैं हम, हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर अंडर रूट कर देते हैं, है ना। तो इसमें इसको पुट कर दीजिए, तो आपका आएगा टेन का स्क्वायर माइनस सिक्स स्क्वायर दस to hundred minus thirty six equals to sixty four. तो आपका एट सेंटीमीटर निकल के आ जाता है। तो एट सेंटीमीटर आपको डी में दिया गया है, इसलिए उत्तर क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा। ओके, अब आपको 62 दिया गया कि संख्या 2055 में कौन सी लघुत्तम संख्या जोड़ी जानी चाहिए जिससे वह 27 से ठीक ठीक विभाज्य हो जाएगा। तो ऐसे प्रश्न को सॉल्व करने के लिए हम डिवीजन करते हैं, भाग का प्रयोग करते हैं, और भाग में क्या करते हैं कि रिमाइंडर जो आता है उससे एक ज़्यादा का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर 27 को 7 से डिवाइड कर दिया तो हमारा 189 आया। अब 189 से डिवाइड करने के बाद क्या होता है कि हमारा 165 शेषफल बच जाता है। तो अब एग्जैक्टली ये कट नहीं रहा है, यदि हम 6 टाइम करते हैं तो 162 आता है, तो ये क्या होगा कि कम आ रहा है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा दिया गया है। तो अब क्या करते हैं कि एक ज़्यादा से डिवाइड करते हैं, फिर 7 टाइम से हमने डिवाइड कर दिया तो क्या गया हमारा 189 आ गया। तो 189 आने के बाद क्या हो गया यहाँ पर हमारा माइनस ट्वेंटी फोर आता है। इसका मतलब है कि 2055 में हम 24 ऐड कर देते हैं तो यह पूर्णतया 27 से विभाज्य हो जाएगा। ओके, तो आपका उत्तर क्या आ जाएगा, तो आपका उत्तर 24 आ जाएगा, जो कि आपको बी में दिया गया है। ओके, तो उत्तर आपका बी हो गया। सिक्सटी थर्ड दिया गया कि ए और बी किसी कार्य को मिलकर छः दिन में कर सकते हैं। यदि ए उस कार्य को अकेले अठारह दिन में पूरा कर सकता है तो बी उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा। तो इसके लिए बहुत ही आसान ट्रिक्स प्रयोग में लाए जाते हैं। तो उस ट्रिक्स को याद रखिए कि A into B by A minus B equals to days निकल के आ जाते हैं। तो इसको इसमें पुट कर देते हैं, तो eighteen into six by eighteen minus six that's equals to one hundred eight by twelve. अब इसको डिवाइड कर दीजिए तो नाइन टाइम्स में ये कट जाएगा, इसका मतलब नाइन डेज लगेगा। तो नाइन डेज आपको कहाँ दिया गया, तो नाइन डेज आपको सी में दिया गया है, इसलिए सिक्सटी थर्ड का सी उत्तर हो जाएगा। सिक्सटी फोर दिया गया कि एक घड़ी का जो अंकित मूल्य है वह सेवन ट्वेंटी था।
एक व्यक्ति ने दो उत्तरोत्तर छूट प्राप्त करके उसे रुपीज़ 550.80 में खरीदा। यदि पहली छूट 10% थी तो दूसरी छूट क्या थी, तो ये हमें निकालना है। तो दूसरी छूट को हम x मान लेते हैं और x का वैल्यू हमें निकालना है। तो आइए क्या करते हैं, इसको दो पार्ट में करेंगे। पहले क्या करेंगे कि पहले आपको जो मूल्य दी गई है 720 और छूट जो दिया गया है आपको कुल 550, उस पर डिस्कशन करते हैं। तो कुल छूट कितना दिया गया, तो 720 minus five fifty point eighty that's equals to one sixty nine point two zero rupees छूट दी गई। अब 720 माइनस 720 का 10% निकाल लीजिए तो क्या आ जाएगा आपका, तो 720 minus 720 into ten by hundred that's equals to six forty eight। मतलब जो यदि पहली बार उसे छूट दी जाए तो 648 में मिलेगा। तो 648 पे कितना परसेंट ऑफ किए हमने कि हमारा रुपीज़ 550 आ गया विक्रय मूल्य उसका, क्योंकि हमने जो बेचा है वह किसी को 550.80 रुपीज़ में मिली है, तो हमें ये निकालना है। तो यहाँ पर क्या करते हैं कि 648 को हमने कॉमन कर लिया। 648 को कॉमन करते ही ये क्या हो जाएगा हमारा 1 माइनस एक्स बाई हंड्रेड हो जाएगा इक्वल्स टू 550। अब इसको सॉल्व कीजिए तो सॉल्व करने के बाद आपका क्या आ जाएगा, तो सॉल्व करने के बाद आपको x equals to nine thousand seven twenty by six forty eight निकल के आ जाता है, that's equals to fifty percent हो जाएगा। यदि आपको इसका PDF चाहिए सॉल्यूशन का तो आपको website भी मिल जाएगी। तो आपका website है studyandupdates dot com, study and updates dot com ये आपका website है, तो आपको वहाँ पर सारी PDF मिल जाएगी। ओके, तो वहाँ से आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। अब आपको 65 दिया है, कितने वर्षों में एक धनराशि छः पूर्णांक एक बटे चार प्रतिशत प्रति वर्ष के साधारण ब्याज पर दुगुनी हो जाएगी। ओके, तो इसका एक ट्रिक आता है, उस ट्रिक पे चलते हैं और बहुत ही सिंपल ट्रिक है ये। तो यदि आपको एन गुनी वाई गुनी दी गई हो और आपको समय निकालना हो तो उसको सिंपली हम इस फार्मूले में पुट कर देते हैं। तो क्या होता है, समय इक्वल्स टू एन गुना minus one into hundred by दर, यह आपका ट्रिक है। तो यहाँ पर कितने गुना है, तो दो गुना है, तो two minus one into hundred by twenty five by four. अब यहाँ पर ये फोर आपको ऊपर चला गया, ओके, और यह आपका फोर टाइम्स में कट गया, तो क्या हो गया four into four equals to sixteen. तो उत्तर आपका क्या हो गया, तो सिक्सटीन वर्ष। तो सिक्सटीन वर्ष आपको यहाँ पर कहाँ दिया गया है, तो सिक्सटीन वर्ष आपको यहाँ पर ए में दिया गया है, इसलिए सिक्सटी फाइव का ए उत्तर हो जाएगा। सिक्सटी सिक्स दिया गया कि कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की एक निश्चित वार्षिक प्रतिशत दर पर तीन वर्ष के पश्चात sixty two thousand five hundred तथा सिक्स वर्ष के पश्चात seventy eight thousand seven thirty two हो जाती है, तो rupees six two five double zero की राशि पर उस दर से फोर पूर्णांक एक बटे दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज क्या होगा, ये हमें बताना है। ओके, तो जैसे यहाँ पर टाइम दिया गया वो दिया गया आपको नाइन बाई टू वर्ष। ओके, तो इसको ख्याल में रखिएगा। आइए इसको सॉल्व करते हैं। सर्वप्रथम एक ट्रिक है, और ट्रिक कहिए या फार्मूला कहिए, जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपको जैसे कि रेट निकालना हो और यदि आपको दो मूलधन दी गई हो, समय दिया गया हो, तो आप इसको इस पर पुट कर सकते हैं। ओके, तो आइए इस पर पुट कीजिए। तो यहाँ पर दो मिश्रधन जो कि ए के रूप में है आपको वो पुट कर देते हैं seven eight seven three two by six two five zero. अब इसको टू टाइम कट किया three one two five zero, फिर आपको इसको टू टाइम कट किया वन फाइव सिक्स टू फाइव आया, ये दो से कट किया तो थ्री नाइन थ्री सिक्स सिक्स आ गया, फिर ये दो से कट किया वन नाइन सिक्स थ्री एट आ गया। अब यहाँ पर आपका पहला समय क्या है सिक्स वर्ष और दूसरा समय क्या है थ्री वर्ष, तो यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर दिए माइनस वन इंटू हंड्रेड कर दिए फार्मूला के अनुसार। ओके, तो यह आपका जो है वन नाइन सिक्स एट थ्री यह आपका ट्वेंटी सेवन का क्यूब है और यहाँ पर आपको वन फाइव सिक्स टू फाइव दिया गया है जो कि ट्वेंटी फाइव का क्यूब है। अब इसको क्यूब के फॉर्म में डाल दीजिए, twenty seven by twenty five का क्यूब हो गया और यहाँ पर ये जब क्या सॉल्व हो गया six minus three equals to one by three, तो ये आपस में कट जाते हैं, माइनस वन इंटू हंड्रेड हमारा आता है। ओके, अब इसको क्या करते हैं कि सॉल्व कर देते हैं। तो सॉल्व करने के बाद हमारा क्या आएगा, तो सॉल्व करने के बाद हमारा twenty seven minus twenty five by twenty five into hundred आता है, that's equals to two by twenty five into hundred. तो ये फोर टाइम्स में कट गया, that's equals to eight percent निकल के आ जाता है। यदि आपको रेट पता चल गया तो अब क्या करना है आपको कि सिंपल इंटरेस्ट में इसको पुट कर देना है साधारण ब्याज में, क्योंकि मूलधन आपको पता है। तो यहाँ पर पुट कर दीजिए मूलधन गुणे समय जो कि नाइन बाई टू वर्ष थी और दर equals to eight percent by hundred, ये आपका कट गया। उसके बाद सिक्स ट्वेंटी फाइव आया तो six twenty five into four into nine आ गया, that's equals to twenty two thousand five hundred निकल के आता है। इसलिए सिक्सटी सिक्स इसलिए सिक्सटी सिक्स का बी उत्तर हो जाएगा। ओके, सिक्सटी सेवन आपको दिया गया किसी परीक्षा में पास और फेल हुए विद्यार्थियों की जो संख्या का अनुपात है वह फोर इज टू वन है। यदि पैंतीस विद्यार्थी कम होते हैं तथा नौ विद्यार्थी फेल हुए तो अनुपात टू इज टू वन होता है। तो परीक्षा में बैठे कुल विद्यार्थियों की संख्या क्या है यह हमें बतानी है। ओके, ऑप्शन है one fifty five, B one forty two, C one thirty two, D one twenty four. Okay, तो आइए क्या करते हैं इसको पास इज टू फेल के रूप में ले लेते हैं। तो अनुपातिक राशि हमने मान लिया x और जो रेशियो दिया गया वह फोर इज टू वन दिया गया है। तो कुल विद्यार्थी हमारा क्या हो जाएगा four x plus one x that's equals to five x और नया अनुपात क्या दिया गया तो नया अनुपात हमारा टू इज टू वन दिया गया है। अब क्या कीजिए इसको हमने क्या माना है कि अनुपातिक राशि जो माना है वह एक्स माना है और जो विद्यार्थी कम है वह है थर्टी फाइव और नाइन, तो पुराने में क्या है थर्टी फाइव और नए में नाइन है। ठीक है, तो हमारा आ गया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कि कुल विद्यार्थी minus thirty five equals to नए अनुपात जो दिया गया हुआ two plus one that equals to three इंटू वन एक्स जो कि फेल हैं उसमें और नाइन ऐड कर देंगे, क्योंकि ये जो नाइन है वह विद्यार्थी कम होते हैं। तो अब क्या हो गया आपका, तो अब आपका इस प्रकार से इक्वेशन निकल के आ जाएगा five x minus thirty five equals to three into one x plus nine that's equals to five x minus three x equals to thirty five plus twenty seven, तो x equals to thirty one निकल के आता है। अब आपसे प्रश्न में पूछता है कि कुल विद्यार्थी कितने हैं, तो कुल विद्यार्थी हमारा फाइव एक्स है, तो फाइव और एक्स की वैल्यू हमें थर्टी वन आई है, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए that's equals to one fifty five आता है। तो वन फिफ्टी फाइव आपको यहाँ पर ए में दिया गया है, इसलिए उत्तर आपका ए हो जाएगा। अब आपको प्रश्न संख्या 68 से लेकर 70 तक एक बारंबारता श्रेणी दी गई है जो कि बहुभुज का अध्ययन कराता है और उस पर हमें प्रश्न को सॉल्व करना है। तो आइए प्रश्न को सॉल्व करते हैं। और इसमें एक ग्राफ दिया गया है जिसमें 2008 से लेकर 2013 तक के बच्चों का उच्चतर माध्यमिक परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या दर्शाई गई है। तो एक बार इस ग्राफ को गौर से देख लीजिए, इस पे आपको तीन प्रश्न दिए गए हैं और इन तीन प्रश्न को सॉल्व करना है। तो 2008 में जो है 110 बच्चे हैं, 2009 में 138 बच्चे हैं, 2010 में 145 बच्चे हैं, 2011 में 170 बच्चे हैं, 2012 में आपको 156 बच्चे हैं और 2013 में आपको 160 बच्चे हैं। ओके, और ये उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या है। तो इस पे अब क्या करते हैं, प्रश्न को सॉल्व करते हैं। तो आपका पहला प्रश्न दिया गया 68 कि वर्ष 2008, 2009, 2012 में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों का औसत क्या होगा, एवरेज निकालना है। तो सर्वप्रथम इस ग्राफ से क्या किए कि हमने आंकड़े को ले लिया कि 2008 में जो है 110 बच्चे पास हुए, 2009 में 138 और 2012 में 156। तो कुल विद्यार्थी कितने हो गए, तो कुल विद्यार्थी 403 हो गए। और कुल कितने आंकड़े हैं, तो यह तीन वर्ष का आंकड़ा है, तो डिवाइड क्या हो जाएगा, तीन से डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि औसत में क्या होता है कि कुल आंकड़ा बटे उसकी संख्या। तो आपका क्या आता है 404 by three equals to one thirty four point six six six. तो यहाँ पर क्या है कि फाइव से ग्रेटर है, इसलिए इसको हम सेवन कर देंगे। ओके, तो one thirty four point six seven आपका उत्तर आ जाएगा, जो कि आप डी में दिया गया है। ओके, अब आपका अगला प्रश्न 69 दिया गया कि वर्ष 2008 से 2011 तक उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की प्रतिशतता में कितनी वृद्धि हुई, ये हमें बताना है, परसेंटेज वृद्धि बताना है। ओके, तो 2008 में कितने विद्यार्थी पास हुए, तो 2008 में आपको 110 विद्यार्थी पास हुए। फिर आपको 2011 में कितने विद्यार्थी पास हुए, तो 2011 में 170 विद्यार्थी पास हुए। तो ये आपके पास होने का आंकड़ा है। तो कुल वृद्धि कितनी हुई, तो 170 माइनस 110 इक्वल्स टू 60 विद्यार्थी की वृद्धि हुई। तो अब 60 विद्यार्थी को हम परसेंट में कन्वर्ट कर देते हैं। ओके, तो 110 का x percent equals to 60 होता है, तो x equals to क्या हो जाएगा, 60 इंटू हंड्रेड बाय 110, ये जीरो जीरो कट गया, equals to six hundred by eleven that's equals to fifty four point five आपका परसेंटेज आ जाएगा। तो ये आपको सी में दिया गया, इसलिए उत्तर सी हो जाएगा।
अब चलिए अगले प्रश्न को करते हैं। सेवेंटी दिया गया कि वर्ष 2011 से 2012 तक उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की प्रतिशतता में लगभग कितनी कमी आई है, ये आपको बताना है। तो जैसे कि यहाँ पर आंकड़ा में दिया गया कि 2011 में 170 विद्यार्थी पास हुए, वहीं 2012 में एक सौ छप्पन विद्यार्थी पास हुए, तो कमी आ गई ना। तो कितनी की कमी आई, तो कमी आपको 14 की आ गई। अब क्या करते हैं कि x परसेंट की कमी निकालना है, तो 170 का x परसेंट इक्वल्स टू 14 हो गया। तो यहाँ पर हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो x इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, तो 1400 बाई सेवनटीन आ जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा 8.24 निकल के आएगा। तो 8.24 आपको सी में दिया गया है, इसलिए इसका जो उत्तर होगा वह सी हो जाएगा। ठीक है, अब आपको 71 दिया गया है कि दो संख्याओं का जो योग है वह 50 है और इनमें एक संख्या दूसरी संख्या की दो बटे पाँच गुनी है। तो क्या करते हैं, इसमें दो संख्या मान लेते हैं, एक को x और दूसरी को टू एक्स बाई फाइव मान लेते हैं। अब according to question x plus two x by five equals to क्या है, फिफ्टी है। तो अब इसको सॉल्व कीजिए, तो सॉल्व करने के बाद आपको क्या आएगा कि seven x by five equals to fifty, तो सेवन इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, fifty into five that equals to two fifty, तो x equals to two fifty by seven आ जाएगा। ओके, तो यह आपका x आ गया। अब आपकी दूसरी संख्या क्या होगी, तो दूसरी संख्या क्या है आपका टू एक्स बाई फाइव है, तो x की वैल्यू टू फिफ्टी बाई सेवन आई है, तो इसको इसमें पुट कर दीजिए। तो यहाँ पर पुट करने के बाद क्या होगा, two into two fifty by seven by five आ गया। अब ये फाइव से कट गया फिफ्टी टाइम्स में। ओके, तो यहाँ पर क्या आ गया आपका fifty into two by seven that's equals to hundred by seven. तो आपका जो उत्तर आता है वह टू फिफ्टी बाई सेवन एवं हंड्रेड बाई सेवन निकल के आता है। तो उत्तर आपका डी हो गया। 72 दिया गया है कि निम्नलिखित आंकड़ों को आरोही क्रम में व्यवस्थित किया गया है, यदि आंकड़ों की मध्यिका 63 तो x का मान ज्ञात कीजिए। अब आंकड़ा आपका दे दिया गया है 29, 32, 48, 50, x, x plus two, 72, 78, 84, 90। Okay, तो अब क्या करना है, हमको मध्यिका निकालना है। तो जैसे कि यहाँ पर आरोही क्रम में ये दिया गया है, तो इसका जो संख्या है, कुल संख्या कितनी हो गई, तो कुल संख्या आपको ये 10 हो गई, क्योंकि यह जो टर्म है टोटल 10 टर्म है, और यह हो गया 10 आपका सम। तो सम के लिए क्या फॉर्मूला होता है मध्यिका का कि एन बाई टूवा पद plus n by two plus one वां पद। इसका मतलब हो गया कि यहाँ पर जो है आपका 10 है, तो 10 को 2 से डिवाइड कीजिए तो 5 आ गया। इसका मतलब है आपका कि पांचवा पद और छठा पद हो जाएगा। तो पांचवा पद आपका x बाई टू और छठा पद x plus two by two equals to sixty three, जो कि मध्यिका है। तो यहाँ पर इक्वेशन में आ गया आपका two x plus two equals to one thirty six. अब यहाँ पर क्या कीजिए कि टू कॉमन कर लीजिए, तो x plus one equals to one thirty six. अब इसको टू से कट कर दीजिए, दस इक्वल्स टू सिक्सटी थ्री निकल के आएगा। तो x plus one equals to क्या आ गया हमारा सिक्सटी थर्ड आ गया। तो x इक्वल्स टू क्या हो जाएगा sixty third minus one that's equals to sixty two निकल के आ जाएगा। तो सिक्सटी टू आपको यहाँ पर कहाँ दिया गया, तो ए में दिया गया, इसलिए सेवेंटी टू का उत्तर क्या होगा आपका, इसलिए सेवेंटी टू का जो उत्तर होगा वह ए हो जाएगा।
सेवेंटी थर्ड दिया गया है, यदि five tan A equals to four है तो five sine A minus three cos A by sine A plus two cos A का मान क्या होगा, ये हमें बताना है। तो बहुत ही सिंपल चीज़ है और यहाँ पर जो आपको वैल्यू दिया गया उसको एक बार मेमोराइज कर लेना है। तो वैल्यू जैसे कि दी गई आपको five tan A equals to four, तो टेन ए इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, तो tan A equals to four by five हो जाएगा, है ना। अब यहाँ पर क्या किया कि आपको दिया गया था कि five sine A minus three cos A by sine A plus two cos A. अब क्या कीजिए कि संपूर्ण पार्ट को अलग अलग कॉस ए से डिवाइड कर दीजिए, तो sine A by cos A minus three cos A by cos A, तो साइन बाई कॉस क्या होता है, टेन होता है ना। तो यहाँ पर फाइव टेन ए आ गया और यहाँ पर cos cos A cos A cut गया तो थ्री आ गया आपका। फिर नीचे आपका आ गया sine A plus two cos A. अब जब इसको अलग करेंगे तो sine A by cos A हो जाएगा, तो आपका क्या आ गया, टेन ए आ गया, और यहाँ पर कॉस ए कॉस ए कट गया तो आपका क्या आ गया, टू आ गया। अब आपको सारी वैल्यूज पता है कि टेन ए इक्वल्स टू कितना है, तो फोर बाय फाइव है, तो five into four by five minus three by tan A, तो tan A four by five plus two. अब इसको सॉल्व कर दीजिए तो फाइव बाय फोर्टीन निकल के आएगा। तो उत्तर आपका सेवेंटी थर्ड का क्या होगा, तो डी हो गया। ओके, फाइव बाय फोर्टीन। अब आपका सेवेंटी फोर दिया गया कि पारुल तथा रोहित की वर्तमान आयु का जो अनुपात है वह सेवन इस टू फाइव है। पाँच वर्ष बाद उसकी आयु का योग नाइन्टी फोर वर्ष होगा। तो यहाँ पर दिया गया कि कितने वर्ष बाद रोहित की जो आयु है वह, वह पारुल की वर्तमान आयु के बराबर होगी, यह हमें निकालना है। तो यहाँ पर आप क्या कीजिए कि अनुपातिक राशि x मान लीजिए और क्वेश्चन के अनुसार चलते हैं कि पाँच वर्ष बाद उसकी आयु का जो अनुपात है वह क्या होगा। तो सेवन इस टू फाइव का अनुपात है, तो यहाँ पर क्या किए कि सेवन में भी प्लस फाइव कर दिए जो कि पारुल का उम्र है, और रोहित का उम्र फाइव एक्स है, उसमें भी प्लस फाइव ऐड कर दिए, इक्वल्स टू क्या होगा हमारा नाइन्टी फोर आ गया। अब जब आपका ये इक्वेशन आ जाएगा तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं और x equals to eighty four by twelve आएगा, that's equals to seven. तो जब हमारा x seven निकल के आएगा तो हम पारुल का उम्र निकाल सकते हैं ना। तो पारुल का उम्र कितना हो जाएगा, तो पारुल का जो उम्र होगा वह सेवन एक्स था हमारा, तो सेवन और एक्स की वैल्यू सेवन आ गई, तो seven is to seven equals to forty nine. और रोहित का जो उम्र है वह फाइव एक्स है, तो five is to seven equals to thirty five. तो कितने वर्ष का अंतर होगा, तो अंतर जो होगा वह forty nine minus thirty five कर देंगे तो आपको फोर्टीन वर्ष निकल के आएगा। तो सेवेंटी फोर का जो उत्तर होगा वह सी हो जाएगा। ओके, चलिए लास्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और लास्ट प्रश्न आपका दिया गया है कि प्रक्षेपण six six nine fourteen eight nine eight nine की मध्यिका व बहुलक का माध्य क्या है, यह हमें निकालना है। ओके, तो सर्वप्रथम क्या करते हैं, इसको बढ़ते क्रम में सजा देते हैं। तो यहाँ पर आपका six six eight eight nine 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 fourteen आ जाता है। तो जिसकी संख्या सबसे अधिक बार होती है वह आपका बहुलक हो जाता है। तो यहाँ पर नाइन की संख्या तीन बार दी गई है, इसका मतलब है नाइन जो हुआ आपका बहुलक है। तो आपको क्या करना है कि दो चीज़ निकालना है, मध्यिका एवं बहुलक। तो बहुलक आपका निकल गया। अब क्या कीजिए कि मध्यिका निकालते हैं। तो मध्यिका के लिए क्या फॉर्मूला है, पहले इसको काउंट करते हैं। तो काउंट करने के क्या आता है हमारा, ये कुल एट है, इसका मतलब यह सम है। तो सम में क्या फार्मूला यूज करते हैं, तो सम में हमारा फार्मूला यूज होता है एन बाई टूवां पद plus n by two plus one वां पद, तो एट बाई टू वां पद plus eight by two plus one वां पद, तो यहाँ पर हो गया फोर्थ प्लस फिफ्थ पद, तो eight plus nine by two equals to eight point five. तो मध्यिका हमारा आ गया एट पॉइंट फाइव। अब हमारे पास दो डाटा है, एक बहुलक और दूसरा हमारा मध्यिका। तो अब क्या निकालना हमारा माध्य, तो माध्य बराबर क्या हो जाएगा, तो माध्य बराबर हो जाएगा बहुलक प्लस मध्यिका बटे कुल प्रक्षेपण। तो कुल दो प्रक्षेपण है, एक आपका बहुलक और एक आपका मध्यिका। तो eight point five plus nine by two equals to eight point seven five. तो एट पॉइंट सेवन फाइव आपका माध्य निकल के चला आता है, जो कि आपके सी में दिया गया है, इसलिए सेवेंटी फाइव का उत्तर सी हो जाएगा। तो इस प्रकार से आज के इस वीडियोस में 25 में से 24 क्वेश्चन मैंने कराए और एक क्वेश्चन आपसे अराइज किया, तो उसका जवाब देना बिल्कुल ना भूलें। तो ये सारे जो प्रश्न हैं यह आपके सीजीएल एग्जामिनेशन में पूछे गए थे प्रीवियस में, और यह आपको इस प्रैक्टिस सेट में प्रोवाइड कराया गया है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट है, इसे कीजिए। और सेकेंड जो प्रैक्टिस सेट है वो भी मैं जल्दी प्रोवाइड करा दूंगा आप सभी को। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
वीडियो अच्छी लगी तो सर्वप्रथम आप पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें एवं जितना अत्यधिक हो सके इसे अपने दोस्तों के बीच, अपने कलीग्स के बीच, जो भी गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी करते हैं उनके बीच शेयर जरूर करें।